Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज हम बात करेंगे डे नाइन के ऊपर, ठीक है। डे नाइन के ऊपर बात कर रहे हैं और इसमें आज हम डिस्कस करेंगे आपके htet में जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं HTML के, वो सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आई होप आपको समझ में आएंगे। मैं तो सिर्फ आपको यहाँ पर क्वेश्चन ही दूंगी, आंसर तो आप सभी करोगे क्योंकि आपने HTML पढ़ा है तो आपको पूरा HTML आना चाहिए, ठीक है। तो आ, मैं अब आपको बहुत आराम आराम से ही पढ़ाऊँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों के बच्चे बोलते हैं मैम आप बहुत फास्ट पढ़ाते हो, तो आज से हम थोड़ा सा आराम आराम से पढ़ेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास जो है अपनी स्टार्ट करते हैं। आप सबको पता है हमारा जो टारगेट है htet का वो हंड्रेड प्लस मार्क्स लेने का है और जो है हम htet की ही प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर बच्चे जो है 40 डेज़ crash course को फॉलो करते हैं, चाहे वो nvs का बच्चा हो चाहे kvs का, हर किसी को जो है हेल्पफुल मिल, हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो चलते हैं आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो htet 2014, ठीक है। तो हम बात करेंगे htet 2014 की, जिसके अंदर आपके जो है HTML के क्वेश्चन आए थे। तो यहाँ पर देखो tag is used for adding comments, ठीक है। तो मैंने आपको htet जब करवाया था तो मैंने उसमें बताया था कि जब आप कमेंट ऐड करवाते हो HTML में तो आप जो है क्या लिखते हो, डबल लिखते हो, डबल स्टार लिखते हो, या स्टार आगे इस तरीके से लिखते हो, या डबल स्टार लगाते हो, या फिर ये लगाते हो, क्या लगाते हो, ठीक है। वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्योंकि आप लोगों को पता है। और I hope मैं सब, मैं मतलब बहुत कम बच्चे आंसर कर रहे हैं, थोड़ा सा डिसअपॉइंट हूँ। बच्चे तो बहुत सारे हैं जो पढ़ते हैं, लेकिन आंसर्स कुछ ही बच्चे करते हैं। एक ईशा है जो आंसर करती है, मोनिका आंसर करती है, उसके बाद प्रियंका आंसर कर देती है, उसके बाद जो है तनु आंसर करती है, और I think एक दो बच्चा और है, इससे ज़्यादा बच्चे नहीं हैं। एटलीस्ट मिनिमम जो है पाँच छः बच्चे हैं जो रेगुलर बेसिस पे आंसर कर रहे हैं, अदरवाइज़ कोई भी आंसर नहीं करता। तो भाई करना चाहिए क्योंकि आपके लिए ही है ये 40 डेज़ crash course. अगर आप ही नहीं करोगे अच्छे से तो नहीं होगा, है ना। हाँ, एक मेन का भी आंसर करती है, तो काफ़ी सिर्फ पाँच छः बच्चे हैं, उससे ज़्यादा नहीं हैं। बाकी आप देख लो। तो मुझे उम्मीद है कि आगे से सारे ही बच्चे आंसर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको करना है। सेकंड क्वेश्चन देखो, dash is not a physical tag. इसमें से कौन सा ऐसा है जो फिजिकल टैग नहीं है, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि इनमें से कौन सा फिजिकल टैग नहीं है। ये मैं करवा चुकी हूँ डिटेल के अंदर। और जब मैंने 2014 का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन डिस्कस करवाया था, क्वेश्चन पेपर H T htet का, तो भी मैंने इस क्वेश्चन को बहुत ही ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करवाया था। तो I hope आपको पता होगा कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दो ही क्वेश्चन आए थे आपके htet 2014 में और दो ही क्वेश्चन पूछे थे, लेकिन ठीक क्वेश्चन थे, इतने ज़्यादा इजी भी नहीं कह सकते, लेकिन इतने ज़्यादा हार्ड भी नहीं थे, नॉर्मल क्वेश्चन थे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं 2015 की कि htet 2015 में आपके कैसे क्वेश्चन आए थे वो देखो।
सबसे पहले देखो which of the following is correct regarding meta date meta tag in H T M L, ठीक है। कौन सा करेक्ट है आपका H T M L meta tag के, के अकॉर्डिंग इन HTML में, ठीक है। मेटा लिखा आपने, फिर मेटा को आपने क्या करवा दिया, क्लोज करवा दिया। Meta name is equal to then close. Meta data आपने ओपन किया, देन आपने इसको क्या किया, क्लोज करवाया, फिर आपने नेम किया, फिर आपने इसको क्लोज करवाया, ठीक है। तो आपको इतना तो समझ आ गया होगा HTML पढ़ के। कोई भी चीज़ हम ओपन करते हैं तो हम उसको क्लोज भी करवाते हैं। सिर्फ कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ओपन तो होती हैं लेकिन क्लोज नहीं होती है ना, वो भी मैं आपको डिटेल में करवा चुकी हूँ। कौन से ऐसे टैग हैं जो शुरू तो होते हैं लेकिन बंद नहीं होते। तो कुछ टैग हैं ऐसे जो आपको याद हों तो आप कमेंट सेक्शन में बताओगे कि ऐसे कौन से टैग हैं जो ओपन तो होते हैं लेकिन क्लोज नहीं होते, ठीक है। और यहाँ पर जो इसका आंसर है वो भी आप मुझे बताओगे कि मेटा टैग क्या है, मेटा डेटा क्या होता है। सबको पता होना चाहिए कि मेटा डेटा क्या करता है, डेटा अबाउट डेटा होता है, डेटा की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ऐसा ही यहाँ पर है। तो इसका आंसर वैसे तो डायरेक्ट है, लेकिन आप क्या इसका आंसर करोगे वो देखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब अब देखो आपका 2015 में एक ही क्वेश्चन आया था HTML में से। तो आप देखो 2016 तक जो है आपके HTML में से बहुत कम क्वेश्चन आए हैं, लाइक दो आ गए, एक आ गया, दो आ गए, एक आ गया, इस तरीके से। लेकिन जैसे ही आपका 2017 आया तो आपके HTML के क्वेश्चन पूछने की जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ गई, मतलब चार पाँच क्वेश्चन आने लग गए। 2018 एंड 2019 में भी जो है आपके एच टी एच से पाँच या छः क्वेश्चन आए थे। तो अभी 2020 में भी आप मान के चलो कि पाँच मार्क्स तो आपके आएंगे ही आएंगे HTML में से। तो आपको अच्छे से सारे जो टैग हैं वो अच्छे से याद करने हैं, ठीक है। अब देखो 2016 के क्वेश्चन कि 2016 में कैसे क्वेश्चन आए थे। अब यहाँ पे देखो the dash attribute specify the U R L. U R L आपको पता है सबको, यूनिफो यूनि यूनिसो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, ठीक है, of the document that you want to link. तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म आ जाती है कि यू आर एल क्या होता है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि किस किसके थ्रू आप लिंक करवाते हो। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। लिंक आपको पता है कि क्या होता है। HTML की मैंने फुल फॉर्म बताई ही थी, तो डायरेक्ट वहाँ से है ही ये क्वेश्चन। और मुझे उम्मीद है कि सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही करेंगे। बस थोड़ा सा आपको वैसे लग रहा होगा ट्रिकी, अदरवाइज इसमें डायरेक्ट डायरेक्ट पूछा गया है कि जब आप डॉक्यूमेंट को लिंक करते हो तो आप क्या यूज़ करोगे, ठीक है। इसके बाद देखो fifth question, dash is applied in paragraph formatting. जब आप पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग करते हो, हमने देखा था पैराग्राफ, पैराग्राफ को आप किससे करते हो, पी टैग से रिप्रेजेंट करवाते हो, है ना। पी टैग जो है आपका क्लोजिंग टैग भी होता है, इसको आप बाद में क्लोज भी करवाते हो। तो पैराग्राफ में हमने देखा था कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हम टेक्स्ट को क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो उसमें ऐसा हम क्या अप्लाई करें, किस तरीके से लाइन स्पेस ऐड करके, इंडेंट ऐड करके, फ़ॉन्ट का स्टाइल ऐड करके, जस्टिफाई करके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बता भी चुकी हूँ, अगर आपने ध्यान दिया हो तो। तो इसका आंसर भी बहुत ईजी है कि किस तरीके से आप पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग करोगे।
तो इसका आंसर भी आपको मुझे देना है, ठीक है। सॉरी, आंसर सबको दिख गए हैं। आई होप आप आंसर्स पे नहीं जाएंगे, आप पहले अपने आंसर्स देंगे तभी आंसर्स देखेंगे, है ना। तो uh, ये पांच क्वेश्चन थे आपके तीन तीन साल के पेपर के, यानी कि 2014, 2015, दो 2016, ठीक है। अगर आप इनका सही आंसर दे देते हो तो मैं आपसे 17 और उन्नीस के भी पूछूंगी। अगर नहीं दे पाते तो भी क्वेश्चन तो पूछना ही है, अगर आप आंसर नहीं भी दोगे तो आपका ही लॉस है। तो इसलिए कहती हूँ कि सारे के सारे बच्चे आंसर्स किया करो भाई, एटलीस्ट आंसर करोगे, गलत भी दोगे तो ऐसा क्यों, इसमें शर्माने वाली कोई बात नहीं, नहीं आ रहा तो एटलीस्ट पूछो भाई। 40 डेज crash course हो ही इसलिए रहा है कि जो भी आपको नहीं आता वो चीज़ अच्छे से आ जाए। तो मतलब नहीं आता तो एक प्लस पॉइंट है ना कि अभी आप लोगों के पास सीखने का टाइम है। एग्ज़ाम में आप नहीं सीख सकते, एग्ज़ाम से पहले ही आप सीख सकते हो। तो ये पांच ही क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसलिए मैंने सिर्फ आज पांच ही क्वेश्चन दिए हैं। कल की वीडियो में मैंने बीस क्वेश्चन दिए थे, लेकिन बहुत ही रेयर बच्चों का आंसर आया, मेरे पास दो या तीन का ही आंसर आया है और किसी का भी आंसर नहीं आया और कोई बच्चा डाउट नहीं पूछता। बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हूँ मैं सभी बच्चों से। तो आ, मुझे उम्मीद है कि अभी जो है आप थोड़ा सा एक्टिव होगे भी, अभी एक्टिव हो जाओ, क्योंकि एग्ज़ाम एक्सटेंड हुआ है, पोस्टपोन्ड हुआ है। ऐसा नहीं है कि आपका एग्ज़ाम ही नहीं होगा 2020 में, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचो, एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन है, इसका आंसर आप मुझे दोगे। तीन साल के पेपर हमने डिस्कस कर लिए हैं, आपको लेवल पता चल गया होगा कि HTML में से कैसे क्वेश्चन आते हैं। अगर HTML टॉपिक सबका अच्छे से क्लियर है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि हमारा अच्छे से हो गया है, और नेक्स्ट चैप्टर कौन सा स्टार्ट करना है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि नेक्स्ट चैप्टर जो है हम कौन सा स्टार्ट करें। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, लगी है तो चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.